तो दोस्तों, झारखंड राज्य के उन तमाम अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी यहाँ पर निकल कर आ रही है, जो लगभग आठ वर्षों बाद यहाँ पर सपना साकार होने जा रहा है। जय दोस्तों, झारखंड में आठ वर्षों के बाद जेटेट परीक्षा का आयोजन किया जाना है और उसके लिए जैक ने अब यहाँ पर विज्ञापन जारी कर दिया है। क्या दोस्तों, आठ वर्षों के बाद राज्य में जेटेट की परीक्षा आयोजित होने जा रही है, उसके लिए विज्ञापन यहाँ पर जैसा कि देख पा रहे हैं जारी कर दिया गया है। और इस विज्ञापन में हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में देखने वाले हैं कि इसमें उम्र सीमा क्या रहने वाली है, इसके लिए योग्यता क्या मांगी गई है, एग्जाम का पैटर्न किस तरह से आपका यहाँ पर रहेगा और सिलेबस भी यहाँ पर क्या-क्या रहने वाला है, उस चीज़ को भी हम लोग यहाँ पर देखेंगे। सिलेबस हालांकि हम लोग डिटेल्स में और भी अदर दूसरे दिन हम लोग देखेंगे। फिलहाल जो विज्ञापन जारी किया गया है उसे चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि इस विज्ञापन में क्या मेंशन किया गया है और क्या अर्हताएँ यहाँ पर रखी गई है और कब से यहाँ पर Online आवेदन आप जमा कर सकते हैं और इसकी अंतिम तिथि कब तक रहेगी। ये तो दोस्तों, तो चलिए हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में देखते हैं कि इस विज्ञापन में क्या मेंशन किया गया है। और उससे पहले आप सबको यहाँ पर बता दूं मैं कि जेटेट की जो प्रॉपर क्लास है हमारे यहाँ पर वन टू फाइव हो या फिर सिक्स टू एट हो, सभी की क्लासेस यहाँ पर चलने वाली है प्रॉपर तरीके से। और इसमें कोई भी सब्जेक्ट जो है वो हमारे यहाँ पर ऐसा नहीं है कि नहीं चलेगी, हमारे यहाँ पर सभी सब्जेक्ट की क्लासेस यहाँ पर चलने वाली है। साथ ही साथ मैं बता दूँ कि आप सबके लिए लैंग्वेज यानी कि क्षेत्रीय भाषा जो है उसकी भी यहाँ पर लगभग सभी भाषाओं की क्लास हमारे यहाँ पर उपलब्ध है। तो बिल्कुल आप सब क्लास से जुड़ने के लिए जिनको भी तैयारी करनी है, लगकर मेहनत इस बार सिलेक्शन लेनी है यानी क्वालिफाई करना है जेटेट यहाँ पर, तो आप सब यहाँ पर जुड़ सकते हैं क्लासेस से और अपनी तैयारी जो है, प्रिपरेशन जो है वो बेहतर तरीके से कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, तो Online क्लास से अगर हमारा क्ला-, क्लास से जुड़ना चाहते हैं तो J L learning app download कर लीजिए। Google Play Store में आपको वहाँ पर मिल जाएगी, जो कि अवेलेबल है। वहाँ पर ऐप आप सर्च करेंगे आपको ईजिली जो है वो मिल जाएगी। तो चलिए हम लोग यहाँ पर इस विज्ञापन को डिटेल्स में देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 के आयोजन के संबंध में आयोजक सूचना यहाँ पर जारी की गई है। सबसे पहले यहाँ पर क्या मेंशन किया गया है वो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा द्वितीय संशोधन नियमावली 2024 में किए गए प्रावधान के आलोक में राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में सहायक शिक्षक एवं उर्दू सहायक शिक्षक पद पर नियुक्ति पात्रता की जांच हेतु शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 से संबंधित विज्ञप्ति प्रकाशित की जा रही है। यानी कि जो यहाँ पर जेटेट की जो विज्ञापन है वो प्रकाशित की जा रही है। इस परीक्षा में सम्मिलित होने से संबंधित योग्यता, अर्हता, पाठ्यक्रम, भाषा, पात्रता मानदंड आदि परिषद की वेबसाइट पर उपलब्ध है। ठीक है, तो ये ऑफिशियल वेबसाइट पर भी नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया है और Online ही आपको यहाँ पर एप्लीकेशन भी जमा करना है, Online आवेदन आपको यहाँ पर करना है जैक की ऑफिशियल वेबसाइट पर, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, Online आवेदन जो फॉर्म शुरू हो रहा है वो तेईस सात दो हज़ार चौबीस से यहाँ पर शुरू हो जाएगा आपका, ठीक है, यानी कि मंगलवार से आपका ये शुरू हो जाएगा, ठीक है, फॉर्म भराना। और अंतिम तिथि की यहाँ पर अगर बात करें तो बाईस आठ दो हज़ार चौबीस तक ये फॉर्म भरा जाएगा, यानी कि बाईस अगस्त तक ये फॉर्म भरा जाएगा। और इसके लिए योग्यता यहाँ पर क्या रखी गई है वो चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। वांछित अर्हता एवं योग्यता क्या है कि भारत का नागरिक होना चाहिए, आपराधिक मामले में सक्षम न्यायालय द्वारा दोषी यहाँ पर आपको सिद्ध नहीं होना चाहिए। शैक्षणिक एवं प्रशासनिक योग्यताएं यहाँ पर क्या है तो वो देख लीजिए। कक्षा एक से पाँच के लिए जो वन टू फाइव अप्लाई करना चाहते हैं, कक्षा एक से पाँच एवं उच्च प्राथमिक शिक्षा कक्षा छः से आठ के लिए यहाँ पर क्या है वो यहाँ पर देख सकते हैं। और ये साथ ही साथ यहाँ पर जो एक अलग से संशोधन किया गया था सिलेबस, वो अलग एक कहिए कि कुछ दिन पहले ये जारी किया गया था, उसमें हमने जो है ग्रुप में हमने शेयर किया था और आप उससे देख भी सकते हैं। मैं फिर से एक बार उसको डिटेल्स में बता दूंगा। तो उस नियमावली के तहत यहाँ पर जो है वो आपका एग्जामिनेशन लिया जाएगा। जो संशोधन किया गया था उसी के अनुरूप आपकी एग्जामिनेशन यहाँ पर ली जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर देख लीजिए, अनुसूचित जाति हैं, जनजाति है, पिछड़ा वर्ग ओबीसी वन, ओबीसी टू में आते हैं एवं दिव्यांग कोटि के अभ्यर्थियों के लिए निर्धारित शैक्षणिक योग्यता के न्यूनतम प्राप्तांक में पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी, ठीक है। और विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह के अभ्यर्थियों को न्यूनतम प्राप्तांक में सात प्रतिशत की यहाँ पर छूट दी जाएगी, ठीक है। तो अभ्यर्थी झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए आवेदन करने के पूर्व जो है सभी नियमों को यहाँ पर अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। विज्ञापन प्रकाशित होने के दिन न्यूनतम अर्हता धारित करना अनिवार्य होगा, यानी कि जो कम से कम क्वालिफिकेशन मांगा गया है, योग्यता मांगा गया है, वो आपका कम से कम होना चाहिए। यानी कि तेईस तारीख से अगर फॉर्म भराना यहाँ पर शुरू हो रहा है तो तेईस तारीख के पहले यानी कि बाईस तारीख तक आपका जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो पूरा होना चाहिए। यानी कि अगर आप पास सपोज कि जैसे बीएड अभी बहुत सारे अभ्यर्थी कर रहे होंगे तो जिनका है कि फाइनल एग्जामिनेशन अभी नहीं हुआ है, ठीक है ना, जिनका फाइनल एग्जामिनेशन नहीं हुआ है तो वैसे लोग फॉर्म भर नहीं सकते हैं अभी विज्ञापन के अनुरूप। बाद में क्या संशोधन हो सकता है नहीं हो सकता है ये देखने वाली बात होगी, लेकिन फिलहाल यहाँ पर अगर बीएड कंप्लीट है जैसे सपोज, तो आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। और जिनका जो चल रहा है पाठ्यक्रम अपीयरिंग होंगे जो इस बार, तो उनके लिए यहाँ पर ये फॉर्म जो है वो ओपन नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ समझ गए होंगे। और आगे चलिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं, परीक्षा आयोजन एवं उसके परिणाम के प्रकाशन के बीच संबंधित परीक्षा आयोजन प्राधिकार द्वारा निर्धारित तिथि को उनके स्तर से विहित रीति एवं स्थान पर प्रशिक्षण योग्यता उत्तीर्णता का सत्यापित अंतिम अंक पत्र समर्पित करना होगा, जिससे संबंधित सूचना का प्रकाशन परीक्षा आयोजन प्राधिकार द्वारा समाचार पत्र में किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका क्वालिफिकेशन है वो पूरा होना चाहिए, ये यहाँ पर कहा जा रहा है। ऐसे अभ्यर्थी जिन्हें शिक्षक पात्रता परीक्षा में भाग लेने की अनुमति प्रदान की गई हो से तात्पर्य नहीं होगा कि उनका अर्हता निर्धारित योग्यता के अनुरूप सत्यापित है। उनके अभ्यर्थित्व का अंतिम सत्यापन सक्षम नियुक्ति प्राधिकार के पास सुरक्षित रहेगा। यानी कि जो भी आप यहाँ पर फॉर्म भरेंगे अभी तो ये आपका फाइनल डाटा ये नहीं माना नहीं जाएगा जब तक कि कोई एक सक्षम जो अधिकारी होंगे, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उस समय जाँच नहीं होती है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा में शामिल होने हेतु न्यूनतम एवं अधिकतम आयु का निर्धारण जो है वो पिछला जो संशोधन किया गया था उसमें बताया गया था और मैं फिर से एक बार उसको अलग से मैं बता दूंगा। ठीक है, अतः अभ्यर्थी आवेदन करने पूर्व संतुष्ट हो लेंगे कि वे इस पात्रता परीक्षा में सम्मिलित होने की अर्हता रखते हैं, अन्यथा की स्थिति में अभ्यर्थी इसके लिए स्वयं जिम्मेवार होंगे और उनका जो कैंडिडेचर है रद्द माना जाएगा, यानी कि उनको उनका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा यदि वो उस विज्ञापन के अनुरूप, नियम के अनुरूप नहीं रहेगा तो। ठीक है, चलिए आप यहाँ पर देख लीजिए किस तरह से यहाँ पर आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। पात्रता जांच परीक्षा को दो स्तर यथा प्राथमिक विद्यालय स्तर एवं उच्च प्राथमिक विद्यालय स्तर के होंगे, यानी कि वन टू फाइव और सिक्स टू एट यहाँ पर रहने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर देख लीजिए कक्षा एक से पाँच के लिए प्राथमिक विद्यालय स्तर लेवल एक रहेगा और कक्षा छः से आठ के लिए उच्च प्राथमिक विद्यालय स्तर जो लेवल रहेगा वो टू रहेगा। प्रत्येक स्तर की परीक्षा में एक समेकित प्रश्न पत्र होगा जिसकी परीक्षा अवधि निम्नवत होगी, यानी कि वन टू फाइव के लिए दो घंटे तीस मिनट का एग्जामिनेशन लिया जाएगा, सिक्स टू एट के लिए भी यहाँ पर जो है वो कितना दो घंटा तीस मिनट समय का एग्जामिनेशन जो है वो लिया जाएगा। और यहाँ पर जो दिव्यांग हैं, दृष्टिबाधित है, उनके लिए तीन घंटा में यहाँ पर जो है वो एग्जामिनेशन ली जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप जैसा कि देख पा रहे हैं और साथ ही साथ यहाँ पर मेंशन किया गया है कि परिषद की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध जांच परीक्षा के स्वरूप के अनुसार दोनों स्तरों की परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। प्राथमिक विद्यालय स्तर के लिए पात्रता जांच परीक्षा के प्रश्न एनसीईआरटी, सीबीएसई एवं राज्य सरकार द्वारा अनुमोदित पाठ्यक्रम के अंतर्गत कक्षा ग्यारहवीं एवं बारह के सिलेबस पर आधारित होंगे। इनकी कठिनाई का अधिकतम स्तर टेन प्लस टू उच्चतर माध्यमिक या समकक्ष होगा, यानी कि जो वन टू फाइव है उसका जो लेवल होगा सीबीएसई की, एनसीईआरटी की जो पुस्तक है उसमें यहाँ पर ग्यारह एवं बारहवीं कक्षा तक का जो है वो कठिनाई रहेगा, यानी कि लेवल रहेगा, इलेवन ट्वेल्थ क्लास का जो है वो लेवल रहेगा। और जो उच्च स्तर के जो यहाँ पर प्राथमिक विद्यालय स्तर के होंगे, जो सिक्स टू एट होंगे, उनके लिए यहाँ पर जो है स्टेट यूनिवर्सिटी के स्नातक के पाठ्यक्रम जो है, यानी कि जो ग्रेजुएशन का पाठ्यक्रम है, सिलेबस है, उसके अनुरूप आपका यहाँ पर लेवल रहने वाला है, यानी कि उसके अकॉर्डिंग जो है वो आपसे प्रश्न पूछा जाएगा। शिक्षक पद पर नियुक्ति हेतु अभ्यर्थी को भाषा दो में कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग के अधिसूचना संख्या चौदह सौ अट्ठाईस के अनुरूप जो है यहाँ पर जो भी भाषा निर्धारित की गई है, पंद्रह भाषाओं में से किसी एक भाषा में आपको परीक्षा यहाँ पर देना अनिवार्य होगा, यानी कि क्षेत्रीय भाषा पंद्रह है, उसमें से कोई एक भाषा आपको जो है वो सिलेक्ट करना होगा, चूज करना होगा और उससे संबंधित आपको यहाँ पर एग्जामिनेशन जो है वो देनी होगी। ठीक है ना, तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और ये यहाँ पर जो है वो यहाँ पर देखिए, हाँ यहाँ पर जो देख लीजिए, इसके बाद यहाँ पर जो मेंशन किया गया है, ये विज्ञापन यहाँ पर न्यूज़पेपर में भी प्रकाशित हुआ है, तो मैं न्यूज़पेपर के माध्यम से बता रहा हूँ आप सबको। परीक्षा में उत्तीर्णता हेतु निम्नवत प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य होगा, यानी कि जो यहाँ पर क्वालिफाई कौन माने जाएंगे, ठीक है, यानी कि कैसे आप माने जाएंगे, कितना परसेंट आप लाएंगे कि क्वालिफाई कर जाएंगे, पास कर जाएंगे। तो सामान्य जाति के जो अभ्यर्थी होंगे प्रत्येक खंड में, यानी कि हर सेक्शन में जो है आपको कम से कम चालीस परसेंट लाना होगा और ओवरऑल की बात करें तो साठ परसेंट यहाँ पर कम से कम ओवरऑल लाना होगा। सभी में चालीस परसेंट आपका लाना अनिवार्य है, तभी आप क्वालिफाई माने जाएंगे, नहीं तो फिर आपको फिर से जेटेट के एग्जामिनेशन दे जा, देना पड़ेगा और फिर तब आप क्वालिफाई माने जाएंगे, यदि आप क्वालिफाई करते हैं तो, नहीं तो फिर आप यहाँ पर फेल माने जाएंगे। अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर प्रत्येक खंड में यहाँ पर देख लीजिए तीस प्रतिशत और ओवरऑल पचास प्रतिशत यहाँ पर है। इसी तरह से अनुसूचित जनजाति और यहाँ पर आदिम जनजाति के लिए भी जो है वो सेम है। यहाँ पर न्यूनतम जो है वो तीस प्रतिशत होना चाहिए प्रत्येक खंड में, ओवरऑल की बात करें तो पचास प्रतिशत यहाँ पर आपका होना चाहिए। अत्यंत पिछड़ा वर्ग ओबीसी वन, ओबीसी टू के लिए यहाँ पर देख लीजिए और ईडब्ल्यूएस के लिए भी यहाँ पर देख लीजिए सेम है, जो प्रत्येक खंड में है पैंतीस प्रतिशत यहाँ पर लाना है आपको और ओवरऑल पचपन प्रतिशत यहाँ पर आपको अंक लाना है। दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर प्रत्येक खंड में तीस प्रतिशत लाना है और ओवरऑल यहाँ पर पचास प्रतिशत अंक लाना है। तो जो भी आपकी एग्जामिनेशन होगी अलग अलग सेक्शन आपका रहेगा, ठीक है ना। मैं आगे यहाँ पर बताऊंगा कि किस तरह से आपका सेक्शन यहाँ पर रहने वाला है। और यहाँ पर जो है आपका एग्जामिनेशन ये Offline मोड में होने वाला है, यानी कि ओ एम आर सीट आपकी यहाँ पर जो है वो उसमें परीक्षा ली जाएगी, ठीक है। Offline जो यहाँ पर होता है जिसमें पेन से गोल गोल करना होता है ओ एम आर सीट में, उससे यहाँ पर आपका जो है फॉर्म, यानी कि ये Online आपका एग्जामिनेशन नहीं दिया जाएगा, ये आपका फॉर्म यहाँ पर जो है वो भरा जा, जा रहा है, वो Offline एग्जामिनेशन आपकी ली जाएगी यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर कितना पैसा आपको जमा करना होगा, ठीक है। फॉर्म का यहाँ पर परीक्षा शुल्क है, फॉर्म भरने समय आपको पेमेंट करना होगा। तो यहाँ पर देख लीजिए, कक्षा एक से पाँच तक के अभ्यर्थियों के लिए जो सामान्य जाति के हैं उनको तेरह सौ, अनुसूचित जाति के हैं उनको सात सौ, जनजा अनुसूचित जनजाति के हैं उनके लिए सात सौ, आदिम जनजाति के लिए यहाँ पर पाँच सौ है। और जो ओबीसी वन है, ठीक है ना, ओबीसी वन और ओबीसी टू के लिए ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर तेरह सौ रुपया है और दिव्यांग जो है उसके लिए यहाँ पर सात सौ रुपया रखा गया है। इसी प्रकार जो सिक्स टू एट के लिए अभ्यर्थी होंगे उनके लिए सामान्य जाति के लिए यहाँ पर तेरह सौ है और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, आदिम जनजाति के लिए यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर सात सौ है और आदिम जनजाति के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये आपको फॉर्म फी जो है वो जमा करना होगा। और ओबीसी वन, ओबीसी टू और ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर जो सिक्स टू एट का फॉर्म भरेंगे उनके लिए तेरह सौ है और दिव्यांग जो अभ्यर्थी होंगे उनके लिए सात सौ रुपये यहाँ पर रखा गया है। जो दोनों भरना चाहते हैं, ठीक है ना, दोनों के लिए, ठीक है, तो यानी कि वन टू फाइव भी भरना चाहते हैं और सिक्स टू एट भी भरना चाहते हैं, उनके लिए जो यहाँ पर जनरल के अभ्यर्थियों के लिए पंद्रह सौ रुपया है और O B C one, O B C two के लिए यहाँ पर जो सॉरी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पर आठ सौ रुपया है, आदिम जनजाति के लिए यहाँ पर छः सौ रुपया है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर अत्यंत पिछड़ा वर्ग ओ बी सी वन के लिए यहाँ पर पंद्रह सौ है, ओ बी सी टू के लिए भी पंद्रह सौ है और ई डब्ल्यू एस के लिए पंद्रह सौ है, और जो दिव्यांग है उनके लिए यहाँ पर आठ सौ रुपया रखा गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको एग्जामिनेशन जो है वो फ़ी पेमेंट करना होगा, जो कि यहाँ पर आपका नॉन रिफंडेबल होगा, यानी कि ये आपका वापस नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये यहाँ पर विज्ञापन प्रकाशित किया गया है, ये फॉर्म भरना यहाँ पर शुरू हो रहा है तेईस जुलाई से और ये बाईस अगस्त तक यहाँ पर फॉर्म भरा जाएगा। इसमें क्या-क्या सिलेबस है मैं वो एक बार आपको बता देता हूँ, सिलेबस क्योंकि आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर देख लीजिए एग्ज़ाम का पैटर्न जो है वो किस तरह से यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप हमारे क्लासेस से जो है ज्वाइन हो सकते हैं। यदि आप यहाँ पर क्लासेस करना चाहते हैं तो जेएल अचीवर्स एकेडमी के द्वारा यहाँ पर क्लासेस आयोजित की जाएंगी JTET की, जो कि वन टू फाइव और सिक्स टू एट के लिए दोनों के लिए ही यहाँ पर रहने वाला है। तो बाल विकास के यहाँ पर तीस को नंबर का आपका एग्जामिनेशन लिया जाएगा। जो भाषा रहेगा यहाँ पर, जो कि भाषा वन और यहाँ पर जैसा कि देख पा रहे हैं, और भाषा टू, ठीक है ना। भाषा वन में आप या तो हिंदी अंग्रेजी रख सकते हैं या तो फिर उर्दू अंग्रेजी रख सकते हैं, ठीक है। इसमें से यहाँ पर तीस क्वेश्चन रहेगा। भाषा टू क्षेत्रीय भाषा से यहाँ पर जो है वो यहाँ पर देख लीजिए तीस यहाँ पर आपका जो है वो मार्क्स का रहने वाला है। उसी प्रकार गणित से यहाँ पर जो है देख लीजिए तीस नंबर का रहने वाला है। सामान्य अध्ययन से यहाँ पर तीस प्रश्न रहने वाला है। टोटल यहाँ पर एग्जाम यहाँ पर बात करें नंबरों की संख्या, कितने टोटल मार्क्स का आपका एग्जामिनेशन लिया जाएगा यहाँ पर, तो वो डेढ़ सौ मार्क्स का एग्जामिनेशन लिया जाएगा। समय जो मिलेगा आपको वो अढ़ाई घंटे मिलेगा, ठीक है ना। दो घंटे तीस मिनट आपको यहाँ पर समय मिलने वाला है, ठीक है। चलिए और उसके आगे यहाँ पर देख लीजिए सिक्स टू एट में यहाँ पर देख लीजिए सिक्स टू एट में बाल विकास से यहाँ पर तीस नंबर का पूछा जाएगा। भाषा एक से यहाँ पर जो है वो देख लीजिए तीस नंबर का यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा। भाषा टू, भाषा टू से अभी यहाँ पर तीस नंबर का रहने वाला है। गणित विज्ञान एवं विज्ञान शिक्षक के लिए देख लीजिए साठ प्रश्न यहाँ पर गणित एवं विज्ञान से प्रश्न रहेगा। या फिर अगर कोई सामाजिक अध्ययन के कैंडिडेट्स हैं तो उनके लिए समाज अध्ययन से संबंधित यहाँ पर साठ प्रश्न रहेगा। और भाषा शिक्षक के लिए यहाँ पर जो है वो देख लीजिए अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, उर्दू कोई भी रहे तो उनके लिए यहाँ पर जो है वो साठ प्रश्न रहेगा। इस तरह से डेढ़ सौ प्रश्न यहाँ पर जो है वो पूछे जाएंगे आपसे, ठीक है ना। डेढ़ सौ जो है वो नंबर का यहाँ पर प्रश्न जो है वो आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है वो आ, इस तरह से एग्जामिनेशन आपकी यहाँ पर ली जाएगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम का यहाँ पर पैटर्न है। और आगे यहाँ पर मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में कि उम्र सीमा क्या रहने वाली है, क्योंकि वे एक अलग जो है नोटिस जारी किया गया था उसके लिए। और यहाँ पर किस तरह से जो है वो सिलेबस है, सिलेबस जो कैसा रहेगा, सिलेबस में क्या-क्या पूछा जाएगा, उसका सिलेबस के बारे में मैं एक अलग से डिटेल्स वीडियो आप सबके लिए बना दूंगा। तो फिलहाल मैं बता दूँ यहाँ पर आप सबको कि जो JTET की जो यहाँ पर फॉर्म है, विज्ञापन है, वो जारी कर दिया गया है। तो आप सब यहाँ पर बेफिक्र होकर के एग्जामिनेशन की तैयारी में लग जाएं, क्योंकि ये पूरे पूरे आठ वर्षों के बाद यहाँ पर ये विज्ञापन जारी किया गया है राज्य के अभ्यर्थियों की, जो इतने वर्षों से इंतज़ार थी, खास करके जो बीएड करके बैठे हुए हैं, डीएलएड करके बैठे हुए हैं, ठीक है ना, तो उन सभी के लिए यहाँ पर जो है वो बहुत बड़ी खुशखबरी है और ये अवसर आप सबको चुकना बिल्कुल भी नहीं है। इस अवसर का पूरा पूरा यहाँ पर लाभ उठाना है और इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई करना है। और क्वालिफाई होने के लिए अगर आपको तैयारी की ज़रूरत पड़ती है तो आप हमारे यहाँ पर क्लासेस जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे ऐप में लगातार यहाँ पर क्लासेस शुरू हो गई हैं, चाहे वो वन टू फाइव की हो, चाहे वो सिक्स टू एट की हो, ठीक है। उसके लिए आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए, J L learning app, जो कि Google Play Store में अवेलेबल है, ठीक है, J L learning app, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इसमें सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए।